नमामि धन्वंतराय नमः। Hello guys, Ayurgange welcomes you. So guys, आज जो हम डिस्कस करेंगे वो हमारा फोर्थ ईयर का एक टॉपिक है, शालक्य तंत्र विषय के अंतर्गत आता है नेत्र संरचना। यह काफ़ी बेसिक टॉपिक है, पर इसको समझना काफ़ी टिपिकल हो जाता है, तो इसको थोड़ा सा ईजी करके मैंने समझाने की कोशिश करी है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सुश्रुत उत्तर तंत्र फर्स्ट में एक श्लोक आता है जो कि टेंथ और इलेवेंथ नंबर का श्लोक है, जो नेत्र संरचना के संदर्भ में आता है, जिसे कहते हैं विद्याद्वैंगुल बाहुल्यम स्वंगुष्ठम उदरम सम्मितम द्वैंगुलम सर्वतः सार्धम भीषक नयन बुद्बुदम सुव्रतम गोस्तनकारम सर्वभूतो गुणोद्भवम। तो ये एक पूरा का पूरा एनाटमी है एक नेत्र की, किसके पॉइंट ऑफ व्यू से, आयुर्वेदिक पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इसी श्लोक को थोड़ा सा हम तोड़कर समझने की कोशिश करेंगे कि आचार्य क्या बोलना चाह रहे हैं और इस श्लोक के माध्यम से वो हमें क्या समझाना चाह रहे हैं, क्योंकि ये श्लोक हम ऐसे देखते हैं तो काफ़ी टिपिकल हो जाता है, समझ नहीं पाते कि कैसे इसको समझा जाए। तो इसके बारे में क्या-क्या चीज़ें बताई गई हैं, क्या-क्या इसमें समझाने की कोशिश की है, इसको तोड़ कर देखते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आचार्य बोलते हैं कि विद्या द्वैंगुल बाहुल्यम स्वांगुष्ठम उदरम सम्मितम, अर्थात जो नेत्र होता है उसका अंत्य जो आयाम होता है, उसका जो वर्टिकल डायमीटर होता है, जैसे कि आप पैरों में देख पा रहे हैं, अंतः प्रवेश प्रमाण दो अंगुल का होता है और उसको अंगुष्ठ के उदर के समान बताया गया है। वहाँ पर उपमा दी गई है कि उसकी उपमा इस प्रकार दी गई है। तो ये जो वर्टिकल डायमीटर होता है ये दो अंगुल का होता है। ये नेत्र गोलक के इनसाइड वाला पार्ट है। जहाँ तक आप एरो देख रहे हैं, इस एरो की काफ़ी महत्ता है, बड़े ध्यान से इसको देखेंगे कि कहाँ तक वेरी कर रहा है। यहाँ तक का जो आयाम होता है, जो यहाँ तक का प्रमाण होता है, वो हमारा कितना होता है, दो अंगुल प्रमाण का होता है। इसके बाद आगे आचार्य क्या बोलते हैं, बोलते हैं कि द्वै अंगुलम सर्वता सार्धम भीषक नयन बुदबुदम, अर्थात भीषक नयन बुदबुदम, जो नयन बुदबुदम है वो नेत्र गोलक को बोला जाता है। तो इसमें बोला जाता है कि दो अंगुल, यानी कि दो अंगुल जो हमने पढ़ा उसमें आधा अंगुल और जुड़ जाता है, यानी कि ढाई अंगुल जो होता है। तो अब आप देख रहे हैं जो इसका प्रमाण है वो थोड़ा सा इंक्रीज हो गया, इसमें कुछ वर्तम प्रदेश भी आ गया है। तो इसको कंसिडर करते हुए ये जो आयाम हो जाता है ये हमारा ढाई अंगुल का हो जाता है। उसके बाद आचार्य बोलते हैं सुवृत्तम गोस्तनकारम सर्वभूतो गुणो उद्भवम, अर्थात प्रॉपर गोल होता है, जो नेत्र गोलक होता है उसको आई बॉल भी कहा जाता है। बॉल की जो स्ट्रक्चर होती है गोल होती है, तो आप देख भी पा रहे हैं प्रॉपर गोल है, पर उसको बोला जाता है गोस्तनाकारम। तो गोस्तनाकारम आप देखेंगे जो कॉर्निया है, कॉर्निया थोड़ा सा निप्पल की तरह प्रोमिनेंट रहता है, तो इसलिए उसको गोस्तन के समान बताया गया है। सर्वभूतो गुणोद्भवम अर्थात जो नेत्र होता है वो पंच महाभौतिक होता है, उसका पंच महाभौतिक संगठन किस प्रकार होता है उसके बारे में थोड़ी चर्चा करेंगे। तो उत्तर तंत्र फर्स्ट में ही वर्णित श्लोक है, पलम भुवो अग्नितो रक्तम वातात् कृष्णम शीतम जालात् आकाशाद अश्रु मार्गश्च जायन्ते नेत्र बुदबुदे। तो ये एक तरीके से पूरा का पूरा डिवाइड कर दिया उन्होंने किस किस महाभूत कौन कौन से पार्ट में कौन सा महाभूत होता है, तो उसी के मैंने थोड़ा तोड़ कर बताने की कोशिश की है।
इसी देखते हैं तो सबसे पहले आता है पलम भुवो अग्नितो रक्तम, अर्थात जो पलक रहती हैं दोनों आइज़ की वो पृथ्वी महाभूत से निर्मित रहती है और जितना भी रेडिश पार्ट रहता है आइज़ में वो अग्नि महाभूत के कारण निर्मित होता है। उसके बाद बोला गया है वातात कृष्णम, अर्थात जितना भी नेत्र के अंतर्गत कैसा पार्ट रहेगा, कृष्ण भाग जो रहेगा वो हमारा वायु से निर्मित रहता है, जो कि मुख्यतः प्यूपिल में हमें दिखता है। उसके बाद बोला गया है शीतम जालात, अर्थात जो भी स्क्लेरा वाला वाइट पार्ट यानी कि श्वेत भाग जितना भी रहेगा इसके अंतर्गत वो हमारा जल महाभूत से निर्मित होता है। उसके बाद बोला गया आकाशाद अश्रु मार्गस्य जायन्ते नेत्र बुदबुदे, तो नेत्र बुदबुदे यानी नेत्र गोलक, इसमें बोला गया है कि जितना भी अश्रु मार्ग यानी कि जो टीयर ग्लैंड्स होती हैं वो निर्मित होती हैं आकाश महाभूत के कारण। तो ये पूरी की पूरी पंचभौतिक संगठन है। उसके बाद देखेंगे नेत्र के कुछ भाग बताए गए हैं। तो नेत्र के भाग को समझने के लिए बोला गया है नेत्र आयाम त्रिभागम तु कृष्ण मंडलम उच्यते कृष्णात् सप्तम इच्छन्ति दृष्टिम दृष्टि विशारदा। तो ऐसा बोला गया है कि जो नेत्र का आयाम होता है, नेत्र का आयाम जो हमने पढ़ा था, नेत्र का आयाम ढाई अंगुल, उसका वन थर्ड जो रहता है वो कृष्ण मंडल होता है और उसका कृष्ण मंडल का जो वन सेवन्थ होता है यानी कि वन बाई सेवन्थ जो रहता है उसे दृष्टि कहते हैं, दृष्टि मंडल, जो कि आपको आगे पता लगेगा क्या दृष्टि होती है, क्या कृष्ण मंडल होता है, कैसे कैसे उनको बांटा गया है। तो उन्हीं के लिए थोड़ा सा बताया कि नेत्र आयाम का वन थर्ड जो रहता है कृष्ण मंडल रहता है और कृष्ण मंडल का वन सेवन दृष्टि। उसके बाद नेत्र के भाग बोले गए हैं मंडलानी चा संधिश्चा पटलानी चा लोचने यथाक्रमम विजानियात पंचम षट च षडेव चा। अर्थात नेत्र में क्या रहता है, पांच मंडल रहते हैं, इसमें क्रम से बोला गया है मंडलानी चा संधिश्चा पटलानी चा लोचने। मंडल, संधि और पटल ये तीन जो नेत्र के भाग होते हैं मुख्य तौर पर कार्यरत होते हैं और मुख्य तौर पर इनकी जो संरचना है, इनकी रचना है वो हमें अच्छे से आनी चाहिए। तो उन्हीं को देखते हैं। सबसे पहले मंडल पाँच होते हैं, संधि छः होती हैं और पटल भी क्रमानुसार छः होते हैं। तो इन्हीं को कैसे कैसे आगे डिवाइड किया गया है, क्या क्या इनके नाम हैं, कैसे कैसे इनको विभाजित किया गया है, उन्हीं के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले मंडल से हम लेकर चर्चा करनी स्टार्ट करेंगे। मंडल पांच होते हैं जिनके नाम इस प्रकार हैं। तो आपको पी वी एस के डी एक ट्रिक याद करनी है इसके लिए, पी वी एस के डी इसे इसी क्रम में याद करनी है क्योंकि ये क्रम बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पी से पक्ष्म रहेगा, वी से वर्त्म, एस से शुक्ल हो जाएगा, के से कृष्ण और डी से दृष्टि। तो इस प्रकार आप पांच मंडलों के नाम याद कर लेंगे। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनको आप अच्छे से याद कर लें क्योंकि ये आगे चलकर आपकी संधियों में भी काफ़ी आपको हेल्प करेंगे। तो अब ये पक्ष्म, वर्त्म, शुक्ल, कृष्ण और दृष्टि जो मंडल है इनको ही देखेंगे पक्ष्म होता क्या है। तो सबसे पहले जो पक्ष्म वाला पार्ट होता है, तो जितना भी आई लैशेज होते हैं, आई लैशेज वाला पार्ट जो होता है वो पक्ष्म कहलाता है। पक्ष्म को सिंपली आप देख पा रहे होंगे इस फिगर में कि जो आई लैशेज वाला पार्ट रहता है वो पक्ष्म कहलाता है। इसके बाद आगे अगर हम बात करेंगे पक्ष्म के बाद में, तो हमारा पक्ष्म के बाद में हमने दूसरा पढ़ा है वर्त्म। तो वर्त्म को देखेंगे तो वर्त्म में क्या होता है, जैसे कि आप एरो में देख पा रहे हैं इनसाइड द आईलिड, तो जो भी हमारा रहेगा जिसको कि कंजक्टाइवा बोला जाता है, बल्बर और पाल्पेब्रल दो प्रकार का होता है, उसको यहाँ पर कंसीडर किया जाता है, तो वो हमारा रहता है वर्त्म प्रदेश रहता है। उसके बाद जो हमारा आता है एस के।
P V S K D हमने पढ़ा है, तो एस से जो हमारा रहेगा शुक्ल, शुक्ल में आपका जो भी स्क्लेरा पोर्शन रहता है, जैसे कि आप देख रहे हैं वाइट पोर्शन जो है वो पूरा का पूरा आपका शुक्ल मंडल के अंतर्गत आ जाता है। तो बहुत अच्छे से आपको ध्यान रखना है कि शुक्ल मंडल के अंदर क्या आता है। कृष्ण की अगर मैं बात करता हूँ तो कृष्ण मंडल के अंतर्गत आपका जो मुख्यतः आता है वो आइरिस पोर्शन आ जाता है। आइरिस पोर्शन जो रहता है नियर अबाउट द प्यूपिल रहता है, तो वो ध्यान रखना है। दृष्टि की अगर मैं बात करूँ तो बीच में जो आपको दिख रहा है बिल्कुल ब्लैकिश, जो कि डायलेट करती है और कॉन्स्ट्रिक्ट करती है, वो हमारी होती है दृष्टि, तो वो आपको याद रखनी है। प्यूपिल जिसको आप कह सकते हैं, तो वो हमारा दृष्टि मंडल होता है। तो इस प्रकार ये पांच मंडल यहाँ पर बताए गए हैं। अब इसी क्रम में आगे चलते हुए बात करेंगे संधि, जो कि छः होती हैं। संधियाँ आपको याद हो उससे पहले मैंने आपको बताया था कि आपको मंडल अच्छे से याद होने चाहिए, क्योंकि संधियों के नाम मंडल से ही संसर्ग रखते हैं, मिले जुले रहते हैं। देखिए किस प्रकार से रहते हैं, तो प्रत्येक संधि अपने, प्रत्येक मंडल जो रहता है अपने अगले वाले मंडल के साथ मिलकर एक संधि बनाता है। तो पक्ष्म वर्त्म करके एक संधि हो जाती है, वर्त्म शुक्ल करके दूसरी, शुक्ल कृष्ण तीसरी, कृष्ण और दृष्टि। तो इस प्रकार से जो हमारे मंडल होते हैं पांच, वो चार संधियाँ बनाते हैं और उनके अलावा दो अलग होती हैं, कनीनक और अपांग। ये हमारी कुल मिलाकर छः यहाँ पर संधियाँ हो जाती हैं। किस प्रकार इनको आगे आपको समझना है, कैसे कैसे, तो उनको देखेंगे सबसे पहले। तो संधि में देखिए सबसे पहले कनीनक, कनीनक जो रहता है वो मिडल साइड में रहेगा, यानी कि नियर टू द नोज़ रहेगा, जिसको इनर कैंथस कहते हैं। और जो अपांग रहेगा वो नियर टू द ईयर रहेगा, यानी कि जिसको आउटर कैंथस कहा जाता है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं पक्ष्मवर्त, यानी कि लिड मार्जिन्स की अगर हम बात करते हैं तो वो किस प्रकार से आपको डिनोट होंगे, तो आप देख पा रहे होंगे लिड मार्जिन्स क्या हैं आपके, जो आपको दिख रहा है इनर कैंथस और आउटर कैंथस, जहाँ पर दोनों के दोनों लिड आपके आकर मिल पा रहे हैं, इनको कहा जाता है लिड मार्जिन। तो ये पक्ष्म और वर्त्म संधि है, यहाँ पर आपके पक्ष्म वर्त्म संधि इसको कहा जाता है। उसके बाद इसी क्रम में आगे चलते हुए मैं बात करूँगा वर्त्म शुक्ल संधि, जिसको फॉर्निक्स कहा जाता है। तो फॉर्निक्स की बात अगर मैं कर रहा हूँ तो आप देख रहे हैं यहाँ पर जहाँ पॉइंटेड है, यहाँ पर स्क्लेरा और आपका क्या, आपका वर्त्म प्रदेश जो है वो आपका यहाँ पर आकर मिल रहा है, यानी कंजक्टाइवा और स्क्लेरा जहाँ एक दूसरे से मिल रहे हैं उस पार्ट को बोल दिया गया है फॉर्निक्स। तो आपको ध्यान रखनी है संधि को। उसके बाद शुक्ल कृष्ण संधि, यानी कि लिम्बस वाला पार्ट आ जाता है, जहाँ पर स्क्लेरा और आपका आइरिस आकर मिलते हैं। तो देख पा रहे होंगे आप वाइट पार्ट और जो है आइरिस है, आइरिस का जो ट्रांसपेरेंट पार्ट है वो आकर जहाँ पर मिल रहे हैं एक दूसरे से, उसको कहा गया है लिम्बस या शुक्ल कृष्ण संधि इसको कहा जाता है। उसके बाद आती है कृष्ण दृष्टि संधि, जिसे प्यूपिलरी मार्जिन्स कहा जाते हैं, जो कि आप देख पा रहे हैं, जो कि मैंने एरो दिखाया है, ये पूरा का पूरा प्यूपिल और आइरिस के बीच में जो रहता है, दोनों के बीच में संसर्ग रहता है, उसे कृष्ण दृष्टि संधि कहा जाता है। अब इसी क्रम में आगे चलते हुए हम बात करेंगे छः पटल के बारे में। काफ़ी इंपॉर्टेंट है पटल्स भी, तो देखेंगे तेजो जलाश्रित, मांसाश्रित, मेदो आश्रित, अस्थि आश्रित और दो अन्य आती हैं जो कि होती हैं हमारी दो वर्तम पटल होती हैं फिफ्थ और सिक्स्थ नंबर पर। तो दो वर्तम पटल और बाकी चार होती हैं, तो इनको आपको नाम ईजिली याद रख लेने हैं। इसके बाद देखेंगे तेजो जलाश्रित जो होता है उसको आइरिस एंड एक्वस ह्यूमर जो होता है उससे कोरिलेट किया जाता है। तो आप देख रहे होंगे एक्वस ह्यूमर जो है ये आपको दिख पा रहा होगा डायग्राम में, इस वाले पार्ट को तेजो जलाश्रित बोला गया है। और जो कॉर्निया वाला पार्ट है यहाँ पर आइरिस वेरी करता है, कॉर्निया के जस्ट बिहाइंड, वहाँ पर उसको कंसीडर किया गया है तेजो जलाश्रित पटल में। मांस आश्रित में सिलियरी बॉडीज़ को कंसीडर किया गया है। तो जो सिलियरी बॉडीज़ आप देख पा रही होंगी, क्योंकि मार्शल पार्ट होता है तो मार्शल पार्ट होने के कारण इसको पटल के अंतर्गत रखा गया है, मांस आश्रित पटल के अंतर्गत। इसके बाद अगर हम बात करते हैं मांस आश्रित के बाद में अगर हमारी आती है तो मेदो आश्रित आती है, जिसमें आपका विट्रस ह्यूमर रखते हैं, जो कि हमारा पोस्टीरियर चैम्बर में रहता है। तो vitreous humour behind the lens रहता है। तो आप देख पा रहे होंगे ये वाला जो पूरा पार्ट होता है इसको मेदो आश्रित पटल कहा जाता है। और सिंपली इंग्लिश अगर मॉडर्न की बात करें तो वहाँ पर इसको विट्रस ह्यूमर के नाम से जाना जाता है। अस्थि आश्रित की अगर मैं बात करूँ रेटिना, तो रेटिना जो रहती है हमारी नर्वस कोटिंग रहती है पूरी की पूरी। तो आप देख पा रहे होंगे जो रेटिना वाला कोट है ये पूरा का पूरा आपका अस्थि आश्रित रहता है, तो इसको आचार्य ने अस्थि आश्रित के नाम से जाना है। तो इस प्रकार से जो भी हमारी संधि, मंडल और पटल थे हमने पूरी की पूरी जान ली है। फिफ्थ और सिक्स्थ नंबर पर वर्तम पटल एक बचा है, जिनको आप देख पा रहे होंगे दोनों ऊपर और नीचे की तरफ में, तो दोनों के दोनों आपके दिख रहे होंगे आपको। ये वर्तम पटल है, एक अपर रहता है, एक लोअर पटल रहती है। तो इसके आधार पर इन्होंने दो वर्तम पटल मान लिए हैं। तो ये बेसिकली हैं, आपको ध्यान हो गए होंगे। सो गाइज यही थी आज की total video. So thank you so much to watch our video. अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें चैनल को। और अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में राइट डाउन कर सकते हैं। मैंने एक कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक टॉपिक को काफ़ी अच्छे तरीके से आपको हेल्प हेल्पिंग रहे उसमें मैं समझाने की कोशिश करी है। बाकी आपकी कोई क्वेरी रहे तो कमेंट सेक्शन आपके लिए है। Thank you so much guys.